जय माता दी दोस्तों, आप सभी को करवा चौथ की ढेर सारी शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे चंद्र पूजन कैसे करना चाहिए, क्या नियम होता, क्या विधि होता है चंद्र पूजन करने का, और पति पूजन क्या हमें यहीं पे करना चाहिए या जहाँ पे हमने अपना पूजा का चौकी लगाया वहाँ करना चाहिए, कैसे करना चाहिए चंद्र पूजन, कैसे करना चाहिए पति पूजन, और किन किन बातों का हमें ध्यान देना चाहिए चंद्र पूजन करते समय, ये सारी जानकारी के साथ आज आप ये वीडियो देखेंगे। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। देखिए, पहले आप सोलह श्रृंगार करके ही पूजा कीजिएगा। मैं थोड़ा आपको दिखा रही हूँ, मेहंदी वगैरह मैं नहीं लगाई हूँ, लेकिन आप सोलह श्रृंगार करके तब थाली लेकर के आ जाएंगे हम। थाली में हमारा फूल होना चाहिए, पान का पत्ता होना चाहिए, जलते हुए दीप होना चाहिए, मिठाई होना चाहिए और रोड़ी अक्षत चंदन होना चाहिए चंद्रदेव को अर्घ देने के लिए, पूजा करने के लिए। करवा में तो हमने पूजा के समय ही सब कुछ डाल दिया था, यहाँ पे सिर्फ एक फूल डालना है। देखिए, आप लोग को मैं चांद दिखा रही हूँ। जब आपको इस प्रकार से चांद पूरा दिखे तभी अर्घ दिया जाता है, कभी भी आधे चांद को अर्घ नहीं दिया जाता है। कुछ बहनें क्या गलती करती हैं, थोड़ी सी चांद की झलक दिख गई पूजा कर लेती हैं, नहीं। देखिए, अब हम चंद्र पूजन करेंगे। इसके लिए यहाँ पे अक्षत और रोड़ी से थोड़ा आसन दे दीजिए, पूजा कर दीजिए, पान का पत्ता वहाँ रख दीजिए और पान के पत्ते पे देखिए, पान के पत्ते पे हम क्या करते हैं, यहाँ चांद का आकार बनाते हैं। देखिए, आप लोग देख पा रहे होंगे, इस प्रकार से हम जो चंदन है हमारा रोड़ी, उससे हम पान के पत्ते पे चांद बना लेंगे और इसी चांद का हम पूजा करते हैं। कुछ लोग पूजा करते समय भी करवा माता का वहाँ पे भी चांद बनाते हैं चावल से। और कभी भी आप पूजा करें चंद्रदेव का तो जोड़ा चढ़ाएं, जोड़ा फूल चढ़ाएं, जोड़ा मिठाई चढ़ाएं, जोड़ा अक्षत, कभी भी फूट हमें नहीं चढ़ाना चाहिए। जैसे हम चंद्रदेव को जोड़ा अर्घ देंगे, चंद्रदेव भी हमारी जोड़ी उसी तरह सलामत करके रखे, इसी कामना के साथ हम चंद्रदेव को अब अर्घ देते हैं। देखिए, आप इस प्रकार से खड़े हो जाइए और आंचल में अपने आंचल से कड़वे को पकड़ना होता है और तीन उंगली से, जो अंगूठा है, अंगूठा के बाद वाली उंगली, ये दो उंगलियों को हमें कड़वे में नहीं सटाना होता है, टच नहीं करना होता। सिर्फ तीन फिंगर से हमें कड़वा का पकड़ के चंद्रदेव को अर्घ देना होता है। आप लोग देख पा रहे होंगे मेरी हाथ की पोजीशन।
और इस तरह से आप अर्घ दीजिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पे लाइटिंग थोड़ा कम आ रही होगी, वीडियो की क्वालिटी थोड़ी लो होगी, आप समझ सकते हैं बाहर में लाइटिंग कम होता है। वैसे मैं रूम का गेट खोल के रखी थी जिससे रोशनी आ रहा था। देखिए ऐसे तीन फेरा लेते हुए हम अर्घ देते हैं, डायरेक्ट हम पानी नहीं डालते हैं। तीन फेरा घूमिए और घूमते हुए तीन फेरे में हम अर्घ देते हैं। एक हमने पहले दिया था और एक तीन फेरे के बाद देते हैं। कुल मिलाकर पांच बार जल गिराते हैं हम चंद्रदेव के लिए। देखिए ऐसे गोल गोल घूमकर, इससे क्या होता है, हम चंद्रदेव का फेरी भी ले लेते हैं, साथ साथ हम अर्घ भी देते हैं। तो इस तरह से आप अर्घ दीजिए और पूरा अर्घ का नहीं देना है। जो आपकी ये फूल है आप वहाँ चंद्रदेव को चढ़ा दीजिए, लेकिन कड़वे में पानी बचा के लाना है, पूरा जल हमें अर्पित नहीं करना है, क्योंकि इसी जल को पीकर हमें अपना व्रत भी खोलना है और इसी जल से हमें पति पूजन भी करना है। इस तरह से आप दंडवत प्रणाम कीजिए और यहाँ पे पूजा में रही कमियों के लिए चंद्रदेव से क्षमा याचना भी कीजिए। अपना चलनी रख दीजिए। देखिए पहले हम चलनी की भी विधिवत पूजा कर लेते हैं, उसके बाद ही हम जाकर चलनी से चांद को देखते हैं और अर्घ देते हैं। इस तरह से आप पहले पूजा कर लीजिए वहाँ चलनी का, दीप का, जो हमने दीप प्रज्वलित किया है उस दीप का पूजा कर लीजिए, क्योंकि दीप का जब तक हम पूजा नहीं करते हमारा व्रत पूर्ण नहीं होता। और आप लोग को मैं पहले भी बताई थी, दीप प्रज्वलित करके ही हमें चंद्र को अर्घ देना है। ऐसा नहीं कि चांद देखते समय प्रज्वलित करना है, नहीं, दीप हमारे पूजा का साक्षी होता है, इसलिए दीप पहले प्रज्वलित कर लें। और देखिए कभी भी दीप का लव आप अपने तरफ रखें, नहीं तो आपकी चलनी जल सकती है और चंद्रदेव की तरफ लव नहीं करते हैं। और इस तरह से हंसते हुए मुख से आपके चेहरे पे सिकन नहीं होना चाहिए, पूरे दिन की थकावट की, हरासमेंट की सिकन नहीं होनी चाहिए। हंसते हुए मुख से हमें चंद्रदेव की दर्शन करनी है और विधिवत प्रणाम करना है। यहाँ देखिए मैं करके भी आप लोग को दिखा दे रही हूँ। इसी तरह से करना है। सर पे पल्लू बना रहना चाहिए, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। कभी भी किसी भी देव की पूजा में हमारी पल्लू नहीं गिरनी चाहिए। और हंसते हुए मुख से हम अपने पति का दर्शन करेंगे। यहाँ पे मेरी कर चंद्रदेव से, करवा माता से यही कामना है कि हम सभी बहनों के जीवन में ऐसे ही हंसता हुआ मुख रहे और ऐसे ही हम हंसते हुए सारी ज़िंदगी अपने पति का मुख देखते रहें। और इस तरह से अपने पति को भी प्रणाम कीजिए जैसे आपने चंद्रदेव को किया है। और यहाँ आप लोग देख लिए कि किस तरह से हमें पति का मुख देखना है।
देखिए, जो भी फ़ोटो वगैरह की एक्शन आपको करना होगा आप वो बाद में कीजिएगा। जब आप विधि कर रहे हो तो ध्यान आपकी विधि पे होनी चाहिए। यहाँ पे आप थोड़ा एक झलक ही देखा जाता है, ऐसा नहीं आधे घंटे तक देखा जाता है। एक झलक देखने के बाद उसी जल से, कड़वे वाले जल से पति को छींटा लगा दीजिए, जल का आचमन जिसको बोलते हैं। और उसके बाद रोड़ी अक्षत चंदन से पति का टीका लगाइए। देखिए, एक बार अंगूठे से लगाइए, एक बार अनामिका उंगली से लगाइए, दो बार पति को टीका लगाते हैं। और देखिए, विधिवत पति पूजन हम करवा माता की चौकी के पास करेंगे। यहाँ सिर्फ जैसे हमने चंद्रदेव का पूजा किया है, बस उतना ही हमें पति का भी पूजा करना है। और जो लोग यहाँ व्रत खोलते हैं उनके लिए भी मैं आगे दिखा दूंगी कि वो अपना व्रत कैसे खोलें। देखिए, पति को मिठाई खिलाइए और पति को भी चाहिए साथ साथ उसी समय मिठाई खिलाएं। जो लोग यहाँ पे व्रत खोलते हैं ये उनके लिए है, लेकिन हम व्रत करवा माता की चौकी के पास खोलते हैं। यहाँ पे हम व्रत नहीं खोलते, यहाँ सिर्फ हम पति पूजन थोड़ा सा अक्षत चंदन से कर देते हैं। बाकी हम घर के अंदर जा कर के करवा माता की जहाँ चौकी है वहाँ व्रत खोलते। पांच बार आंचल पकड़ के पति को प्रणाम कीजिए, आंचल पकड़ के किया जाता है। फ्रेंड्स, आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला पार्ट टू आप ज़रूर देखिए, करवा माता की चौकी के पास हम।